हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Tecno Spark 20C phone में आप लोग incoming call flashlight को kaise band kar सकते हो। अगर आपके पास एक Tecno Spark 20C phone है और इस फ़ोन में जो है आपको incoming call flashlight को बंद कर देना है। आपके फ़ोन में अगर किसी का कॉल आ रहा है तो कॉल आते ही आपका जो बैक साइड में जो कैमरा का फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक हो जा रहा है बार बार, तो आपको जो बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपको जो इसको बंद कर देना है। आपका फ़ोन अगर साइलेंट में भी है तब भी आपका कैमरा का फ्लैश लाइट ब्लिंक हो रहा है, आपका फ़ोन लॉक है तब भी आपका जो कैमरा का फ्लैश लाइट है वो कॉल आने पर ब्लिंक हो रहा है। तो कैसे आप लोग जो है इस प्रॉब्लम को जो है सॉल्व कर सकते हो या ये इस कैमरा फ्लैश लाइट को kaise band kar सकते हो कॉल आने पर, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Incoming call flashlight को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है जिससे आप लोग कॉल करते हो। ओपन करने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख सकते हैं सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है फ्लैश फॉर कॉल्स का, तो अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन होगा तो आपके फ़ोन में incoming call flashlight देखने को मिलेगा। तो इसको बंद करने के लिए आपको इस ऑप्शन को ऑफ करना होगा। तो इस ऑप्शन को ऑफ करने के लिए हमें इस ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही ये जो ऑप्शन है वो बंद हो जाएगा और बंद होने के बाद आपका जो incoming call flashlight, जो फ्लैश लाइट जल रहा था इस कॉल आने पर, वो अभी नहीं चलेगा। आप लोग एक बार चेक करके देख सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Tecno Spark 20C phone में incoming call flashlight को बंद कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।